नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है बिवेक भारत द्वाज आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक्नलोजी विद बिवेक जहां मैं मोबाल और केंपूटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए काफी सारी वीडियोस लेकर आता रहता हूँ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करते हैं वक्त बेल आइकन को ज़रू पैस कीजिएगा ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन जल से जल मिल सकें आयू दोस्तों आज आपको बताते ह कि मैंने आपको थमनेल में बताया है WhatsApp जो हम यूज करते हैं WhatsApp का बैक अप जो है दोस्तो हम उसमें email ID तो देते हैं और आप लोगों ने जब WhatsApp बनाए होगा तो अपनी email ID दी होगी लेकिन उस email messages के अंदर हम जो है उसको कहा धूड़ें कहां देखें ये हमें पता नहीं चलता है और बहुती complicated काम ये हो जाता है तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि Google Drive पर आप उसको कैसे देख सकते हैं क्योंकि ये बहुत सारे लोगो को बता नहीं है कि जो Gmail है आपकी वो Google Drive पर ही लॉग इन करनी है जिससे आपने अपने WhatsApp पर email ID दी होगी backup के लिए वही same ID आप यहाँ पर जो आपको ये फोटो दिख रहा है मेरा इस पर क्लिक कीजिए ये जो दो आपको इस तरीके से email ID दिख रही है आप इन में से जो है उस email ID को select करें जिससे आपको WhatsApp चलता है तो उपर वाली हमारी select है इसी से हम WhatsApp चलाते हैं अब आपको करना क्या है ये जो search in drive लिखा है इसके पास में ये जो थ्री lines है आप यहाँ पर क्लिक कीजिए यहाँ क्लिक करने के बाद दोस्तो एक option आ रहा है वह सभी backup आपको यहाँ पर एक लिक पर मिल जाएंगे और देखिए जैसे कि हमारे phone का backup है दोस्तों नीचे आप WhatsApp का backup देख पा रहे हैं और आपके जो है लास्ट backup आप डेट देख सकते हैं ये refresh होता है चेंज होता है क्योंकि हमने हमारे WhatsApp backup को रोक रखा है इसलिए ये अभी यहाँ से fully updated नहीं है यह जो दोस्तों आप तीन डॉट हैं यहाँ से आप अपने backup को off कर सकते हैं और delete कर सकते हैं तो delete backup कर देंगे तो सारा backup जो है delete हो जाएगा और बिल्कुल भी data नहीं रहेगा turn off कर देंगे अगर आप कुछ time के लिए चाहते हैं कि कुछ ऐसा part है कुछ ऐसा हिस्सा है जिसका backup नहीं लिया जाना चाहिए तो आप इस backup को यहाँ पे turn off भी कर सकते हैं उपर आप हमारे mobile phone का backup देख रहे हैं इस पें अकिला delete backup का option आता है दोस्तों तो इसको आप डिलीट कर सकते हैं रिफ्रेश या हम कहते हैं रिसेट करने के लिए और दोस्तों दूसरी बार जो सबस्क्राइब है वाट्सैप हुआ या जितनी भी आपकी चीज़े होनी आप उस backup को जो है एक regular basis पर कहते हैं कि सेब रखते हैं जैसे कि कुछ लोग weekly करते हैं monthly करते है yearly करते हैं day wise करते हैं कोई specific day पर करते हैं उसके according जो है backup यहाँ पर set होता है दोस्तों उसका कोई by default time होता है आपको by fi या mobile data network देना होता है उस तरीके से backup यहाँ आप जैसे हमने weekly set किया हुआ है तो weekly और पर यहाँ आता रहत है आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है backup अगर आपको देखना है तो आप यह three dots पर जाईए backups का option पर जाईए इस तरीके से आपको जो है आपके phone का backup दिखाई देगा और आसानी से आप जो है अपने backup को यहाँ पर रिलीट कर सकते हैं turn off कर सकते हैं जो भी आपको backup से सं complicated होता है email, send box, drop box, star box बहुत सारे वहाँ पर options होते हैं तो Google Drive पर आप आसानी से एक या दो क्लिक की मदद से जो है अपने backup को देख सकते हैं तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपकी वीडियो पसंद दया होगा इस वीडियो को शेयर कीजिए कमेंट कीजिए आप मुझे कमे कीजिए मेरा नाम है विविक भारत द्वाज थेंक यू